Hello my friends, welcome back to our channel mechanical jobs. दोस्तों एक और शानदार वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं फ्रेंड। बहुत ही बढ़िया दोस्तों वैकेंसी आई है ल्यूमिनस के अंदर। सो दोस्तों ल्यूमिनस जो है इंडिया की टॉप मल्टीनेशनल कंपनीज में आती है जो कि बैटरी मैन्युफैक्चर करती है। सो दोस्तों यहाँ पर कंपनी ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की वैकेंसीज लेकर आई है जो कि लास्ट स्केल पे हायरिंग है। यहाँ पर सभी बी बी टेक दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं। पूरा डिटेल में यहाँ पर आपको बताऊंगा कौन कौन सी job है और यहाँ पर किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे, पूरा डिटेल में आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। इससे पहले कहूँगा दोस्तों अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करके बेल आइकन को दोस्तों ज़रूर क्लिक कर लें। तो आइए फ्रेंड स्टार्ट कर लेते हैं, आपको पूरा डिटेल में यहाँ पर बताएंगे। दोस्तों आपने गूगल यहाँ पर खोलना और गूगल के अंदर लिख देना है कि Luminous Battery करियर। जैसे आप दोस्तों लिख के इस चीज़ सर्च करेंगे तो आप देखेंगे ल्यूमिनस जो है इंडिया डॉट कॉम का उसका करियर्स का यहाँ पर पेज आ जाएगा। दोस्तों इसको आपने क्लिक करना है। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे इसका करियर्स के पेज का यहाँ पर लिंक आ जाएगा। सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ये कंपनी की वेबसाइट खुल गई है जो कि कंपनी का करियर्स का पेज है यहाँ पर। अब यहाँ पर जैसे ही आप पहुँचेंगे तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको यहाँ तक का लिंक दे दूंगा, इस पर आपने क्लिक करना है। दोस्तों सर्च फॉर job पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे फर्दर इसका पेज यहाँ पर ओपन होगा। सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो वैकेंसीज यहाँ पर लगी हुई हैं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ट्वेंटी नाइन jobs यहाँ पर आपको दिख रही है और सर्च Jobs से आपने क्लिक करना है। जैसे ही सर्च Jobs से आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर फर्दर आपको ओपनिंग यहाँ पर दिखाई देगी। तो आप देखेंगे यहाँ पर जो वैकेंसी है ब्रांच मैनेजर, अब देखिए ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की ये सभी वैकेंसीज हैं। तो लास्ट स्केल पे दोस्तों यहाँ पर ये हायरिंग है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की। आप देखेंगे अलग अलग जॉब कोड है, अलग अलग ये दोस्तों ये सभी वैकेंसीज है, ठीक है। तो इसका जो आप देखेंगे जॉब कोड है अलग अलग है, one zero five two one, one zero five two two, one zero five two five. तो जो भी यहाँ पर जितनी भी ओपनिंग है मैं आपको एक एक करके ओपन करके दिखा रहा हूँ। पाँच सौ बाईस में आपको सबसे पहले ओपन करके यहाँ पर दिखा रहा हूँ। सो दोस्तों यहाँ पर जो आपका काम रहेगा एज अ प्रोजेक्ट प्लानिंग में काम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग है, अट्ठाईस तारीख की ये जो ओपनिंग है कल कंपनी ने निकाली है। तो यहाँ पर सभी बी बी टेक किसी भी चीज़ में आपने बी बी टेक किया है प्रोजेक्ट प्लानिंग में आप जा सकते हैं। आपका जो काम रहेगा यहाँ पर preparing and managing the R and D new projects, activities from beginning to end, problem solving, analytical skills, preparing the progress report, proposal, documentation and presentation, summarising the test report for analysis, ठीक है। तो ये अप्लाई का बटन दिया गया, इस अप्लाई के बटन पे आपने क्लिक करके अप्लाई करना है। तो आइए बैक कर देता हूँ और बैक करके देखेंगे अब कौन कौन सी और भी यहाँ पर वैकेंसीज हैं। सो दोस्तों इसके अलावा जो सेकंड पाँच सौ इक्कीस में मैं क्लिक कर रहा हूँ, पाँच सौ इक्कीस पे आप ये देखेंगे ये जो वैकेंसी है दोस्तों ये अलग वैकेंसी है यहाँ पर, पर है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की। तो ये जो आपका काम रहेगा यहाँ पर न्यू प्रोसेस में है, मतलब रिलेटेड टू आपका न्यू प्रोसेस में यहाँ पर काम रहेगा। और यहाँ भी जो है मैकेनिकल वाले, इंडस्ट्रियल वाले पर जो है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। देखिए आपका जो काम है यहाँ पर देखिए carry out in process audit in plants, Support in new process, support in existing process, support in special project, ठीक है। तो इस तरह का फाइनल प्रोडक्ट परफॉर्मेंस में जो भी बैटरी तैयार होती है वहाँ तक का आपका पूरा रोल यहाँ पर रहेगा as a graduate engineer training. अब चलिए यहाँ पर बैक करेंगे और बैक करके आप आगे भी यहाँ पर देखेंगे जो वैकेंसी है वो है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग, ये जो वैकेंसी है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर इसको भी आप देखेंगे 525 जो है ये इसका जॉब कोड है आईडी। तो ये जो वैकेंसी है दोस्तों डाटा एनालिस्ट के लिए वैकेंसी है। अब डाटा एनालिस्ट की जो वैकेंसी होती है ये जो अप्लाई कर सकता है यहाँ पर IT वाले हो गए, कंप्यूटर्स वाले हो गए, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले हो गए, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। Keep in regular follow up and records test result status of various prototypes in test lab, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी भी डिज़ाइन जो रिलेटेड टू बैटरी का वर्क होगा यहाँ पर, तो वो यहाँ पर वो IT वाले या फिर जो टेस्टिंग करेंगे यहाँ पर वो देखेंगे, जो इलेक्ट्रॉनिक्स वाले होते हैं वो यहाँ पर काम कर सकते हैं। एज अ फ्रेशर यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की। आगे चलेंगे दोस्तों 524, ठीक है। 524 में यहाँ पर देखिए जीटी बेंच मार्किंग एनालिस्ट, ये बेंच मार्किंग एनालिस्ट की वैकेंसी है। यहाँ पर जो काम है get the updation of completion about their portfolio, new launches on regular basis and plotting them with out products, planning and arranging the competition batteries for benchmarking analysis, compiling का data, design data and comparison report. तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, IT, computer वाले दोस्तों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बेंच मार्किंग एनालिस्ट की जो जॉब है। अब आगे दोस्तों चलेंगे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग, ये जो वैकेंसी है गगरेट, गगरेट कहाँ पड़ता है ये, ये जो है हिमाचल में है, हिमाचल में ऊना में इनका प्लांट है, वहाँ के लिए वैकेंसी है, ठीक है। अब आगे जो आया दोस्तों आपका यहाँ पे जो काम है कैरी आउट इन प्रोसेस, जो पहले मैंने दिखाया उसी से रिलेटेड ही है। अब जो यहाँ पर आपने जो वैकेंसीज हैं, अगर आप जिस जिस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है मैंने बता दिया, तो सारी आपको जो वैकेंसी है जो जिसके लिए आप एलिजिबल हो आपको अलग अलग अप्लाई करना पड़ेगा। लॉगिन एक बार ही करना है, उसमें आप अलग अलग अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए देखेंगे किस तरह अप्लाई पे क्लिक कर देता हूँ मैं, किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे। अब अप्लाई का ये बटन दिया गया है, इस अप्लाई के बटन पे दोस्तों आपने क्लिक करना है। इस अप्लाई के बटन पे जैसे आप क्लिक करेंगे फर्दर पेज यहाँ पर ओपन होगा। अब यहाँ पर देखिए जिन्होंने कभी पहले अप्लाई किया है वो हमने वैकेंसीज़ की ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की भी दिखाई है और एक्सपीरियंस्ड वैकेंसीज दोनों तरह की दिखाई है। जो नए कैंडिडेट है जिनको नहीं पता है वो यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे, जिनको पहले पता है लॉगिन डायरेक्ट कर सकते हैं। अब क्रिएट एन अकाउंट पे जैसे आप दोस्तों क्लिक करेंगे, अपनी यहाँ पर आपने डिटेल्स भरनी है, अपना email ID, retype email ID, password डालना है एक मिनिमम एट कैरेक्टर्स का, ठीक है। पासवर्ड डाल के फर्स्ट नेम, लास्ट नेम है, कंट्री ऑफ रेजिडेंस करके यहाँ पर आपने अब जो है इसकी टर्म्स एंड कंडीशन को येस करके अकाउंट को क्रिएट करना है, ठीक है। पूरा डिटेल आपको उसके बारे में मैं बता रहा हूँ किस तरह फिर आप ये चीज़ फिल कीजिए, क्रिएट कर दीजिए और इसके बाद आप देखेंगे किस तरह आप इसके लिए अप्लाई करेंगे।
सो, दोस्तों जैसे ही आपने यहाँ पर अकाउंट को क्रिएट करेंगे आप तो डायरेक्ट आपके सामने ये पेज उसी टाइम ही ओपन हो जाएगा, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग 10522, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी अलग अलग आपने वैकेंसीज अप्लाई करनी है आपको जस्ट एक बार लॉगिन करना और फिर अप्लाई करिए आना। सो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग 10522। अब यहाँ पर आपने अपना रिज्यूमे और कवर लेटर अपलोड करना है। किसी भी तरह का कवर और रिज्यूमे का जो आपको टेम्पलेट चाहिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से यहाँ पर मिल सकता है। अपना आईडी प्रूफ, आधार या पासपोर्ट यहाँ पर आप अपलोड करेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको अपनी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दोस्तों डालनी है, जिसमें आप देखेंगे आपका जो है करंट डेजिग्नेशन अगर आपका है कोई वो डाल सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर जैसे करंट टाइटल जो होता है वो डाल सकते हैं, बट इसको कंपनी ने ऑप्शनल रखा है, आप मत डालिए इसमें। यहाँ पर फर्स्ट नेम, अपना लास्ट नेम, अपना ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर डालिए। तो कंट्री जो permanent residence as per your government approve, ठीक है, जो आपके आधार कार्ड या पासपोर्ट में है, तो वो यहाँ पर आपने यहाँ पर अपना जो एड्रेस यहाँ पर डालना है, अपनी करंट सिटी, अपनी स्टेट, अपना जिप कोड, ठीक है। तो लास्ट सैलरी अगर आपने यहाँ पर काम किया है तो लास्ट सैलरी यहाँ पर लिखी है, अगर आप एज अ Fresher हैं तो ज़ीरो डाल दीजिए और यहाँ पर टोटल एक्सपीरियंस ज़ीरो डाल दीजिए, अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। अब यहाँ पर आ गया आपका प्लेस ऑफ बर्थ, अपना जेंडर मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, नेशनलिटी इंडियन, मैरिटल स्टेटस डाल सकते हैं, मैरिड या अनमैरिड, और ब्लड ग्रुप अगर आप जानते हैं तो डाल दीजिए। और आपके पास आपको पता है पैन कार्ड नंबर आपके पास होना चाहिए, पैन नंबर आपने डालना है, अपना फादर्स नेम यहाँ पर डालना है। उसके बाद दोस्तों आपकी जो प्रीवियस एम्प्लॉयमेंट, अगर आपके पास एक साल से नीचे का एक्सपीरियंस है, ठीक है, एक साल तक का एक्सपीरियंस है, तो यहाँ पर आप डाल दीजिए, इसको ऐड करेंगे। नहीं आप Fresher हैं तो इसको एज आ जो है लीव आप छोड़ दीजिए, कुछ आपको बढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो आगे आ गया फॉर्मल एजुकेशन। देखिए फॉर्मल एजुकेशन में आपने यहाँ पर क्या है, अपनी पूरी डिटेल्स डालनी है, किस डेट से लेके कब तक किया, कौन सी स्कूलिंग की है, फिर बोर्ड से आपने डिग्री की है, फिर किस कंट्री से की है, इंस्टीट्यूशन नेम आपका आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको बताना है ये अपनी सारी एजुकेशन की जो डिटेल्स हैं। कुछ चीज़ें ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पर आपने अपना मास्टर्स का भरा है, ठीक है, और यहाँ पर आपने अपना डिग्री का भरा है तो डिग्री का भर सकते हैं। अगर आप डिप्लोमा का भी बताना चाहते हैं तो डिप्लोमा का भी यहाँ पर बता सकते हैं। बट यहाँ पर बी बी टेक मिनिमम रिक्वायरमेंट है, मास्टर्स आपके पास है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Diploma plus B B tech किया या ट्वेल्थ के बाद बी बी टेक किया तो भी आप अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। अब देखिए आपकी लैंग्वेज स्किल्स आ जाएंगी, लैंग्वेज स्किल्स आपने ऐड करनी है यहाँ पर, ठीक है। तो लैंग्वेज स्किल्स में आपने बताना जैसे हिंदी तो कितनी प्रोफिशिएंसी है, रीडिंग है, या कोई भी लैंग्वेज आप डालते हैं, तमिल, तेलुगु, कुछ भी आप जानते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बट आपको जितनी लैंग्वेज, स्टेट लैंग्वेज भी आती है आपको ऐड करनी है। फिर आपके पास कौन कौन से सर्टिफिकेशन है वो यहाँ पर आप बता सकते हैं। सर्टिफिकेशन नेम, लाइसेंस कब जो है इफेक्टिव डेट से या कब उसको एक्सपायर हो रहा है, कोई लाइसेंस है आपके पास। फिर जॉब स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन, ठीक है। So are you related to any one who, जो आप किसी को जानते हैं जो ल्यूमिनस में है, येस है तो येस कीजिए, नहीं तो नो कर दीजिए। अगर येस है तो आपको वो रिलेशन का नेम यहाँ पर बताना पड़ेगा। अगर आपने नो कर दिया तो स्टार का कोई मैटर नहीं है, ठीक है। तो फिर आ गया आपका employment information, what is your expected CTC, ठीक है, एज पर कंपनी नॉर्म्स लिख दीजिए, नहीं तो ज़ीरो लिख दीजिए। Are you willing to relocate, आपको येस करना है।
ठीक है, फिर आप बताना अगर आप येस कर रहे हो कि आप अलोन आओगे या विद फैमिली के साथ आओगे, तो आप यहाँ पर बता सकते हैं इस चीज़ को। नोटिस पीरियड अगर आप काम कर रहे हो तो बता सकते हैं पंद्रह दिन का है, दो हफ्ते का है या तीन हफ्ते का है, ठीक है। तो इसके बाद अपने प्रोफाइल को रिव्यू कर सकते हैं और यहाँ पर आपने जस्ट सबमिट करना है। ये सबमिट का आपका अप्लाई का बटन है। जस्ट आपके तीन से चार मिनट लगेंगे। बहुत अच्छी ओपनिंग है, मिस मत करना। मैं आशा करता हूँ यहाँ पर आपको दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।